हेलो एवरीवन, आज की क्लास में मैं आप लोगों को क्वेश्चन कराने वाली हूँ यहाँ पर। तो क्वेश्चन हमारे पास ये है, find the length of the arc subtended by the minute hand of a clock from six six A M to six twelve A M if the length of a minute hand of a clock is twelve centimetre. आपको लेंथ ऑफ आर्क निकालनी है subtended by a minute hand of a clock, जैसे कि आप ये देख रहे हो। टाइम पीरियड दे रखा है six six A M to six twelve A M, ठीक है। अब निकालेंगे कैसे? सबसे पहली बात, इनके बीच में जो एंगल फॉर्म हो रहा है मुझे वो पता होना चाहिए कि कितना एंगल फॉर्म हो रहा है। उसके बाद ही हम अपना लेंथ ऑफ आर्क निकाल सकते हैं, क्योंकि उसी का फॉर्मूला होता है theta upon three sixty into two pi r, है ना। तो चलो पहले यहाँ पर हम लिख लेते हैं, पहले टाइम पीरियड देखते हैं। तो between six six A M to six twelve A M, तो कितने मिनट होंगे? सिक्स मिनट्स होंगे, है ना। तो यहाँ लिख देंगे the minute hand sweeps six minutes. Clear. अब देखो वन आवर में कितना एंगल फॉर्म होता है, पूरा घूम जाती है ना जब मिनट हैंड वाली, तो 360 डिग्री कंप्लीट एंगल होता है। तो यहाँ पर एंगल निकालने के लिए लिखेंगे पहले angle swept by minute hand in one hour. अब वन आवर में मैं कह सकती हूँ ना सिक्सटी मिनट की बात कर रही हूँ मैं, तो वो होता है मेरे पास 360 डिग्री। अब उसी तरीके से angle swept by minute hand in one minute, sixty minute में इतना है तो वन मिनट में कितना होगा, 360 अपॉन सिक्सटी। कट कर दोगे तो कितना आ जाएगा यहाँ पर सिक्स आ जाएगा। अब angle swept by minute hand in, मुझे कितने मिनट का निकालना है, सिक्स मिनट्स का, तो इन सिक्स मिनट्स, तो सिक्स इंटू सिक्स हो गया, तो वो हो गया थर्टी सिक्स डिग्री, एंगल निकल गया। अब लेंथ ऑफ आर्क आप इजीली निकाल सकते हो, तो लेंथ ऑफ आर्क आपकी क्या हो जाएगी, थीटा अपॉन में थ्री सिक्सटी इंटू में टू पाई आर, फॉर्मूला याद होना चाहिए आपको। तो थर्टी सिक्स अपॉन में थ्री सिक्सटी, टू पाई की जगह twenty two by seven, R की बात करें तो मिनट हैंड की आपको लेंथ पहले से ही ट्वेल्व गिवन है, इसको इससे कट कर दिया टेन आ गया, ठीक है, टू से इसको कट कर दिया फाइव आ गया, तो ट्वेंटी टू इंटू में ट्वेल्व और नीचे बचा फाइव इंटू में सेवन। अब तो आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हो, सिर्फ मल्टीप्लाई और डिवाइड करना है। तो ट्वेंटी टू को ट्वेल्व करोगे इंटू करोगे तो टू सिक्सटी फोर, और फाइव सेवन जे कितना हो जाएगा थर्टी फाइव, बस इंटू डिवाइड कर दो तो लेंथ ऑफ आर्क आ गई सेवन पॉइंट फाइव फोर सेंटीमीटर। ये अप्रॉक्स में आपकी आई है। क्लियर। ये था आपके पास क्वेश्चन। कहीं भी दिक्कत लगे कमेंट करके ज़रूर पूछना, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.